सावन का महीना शुरू होने वाला है। यह महीना भगवान भोलेनाथ को अति प्रसन्न है। सावन के महीने में प्रवेश करते ही देश के सभी शिवालयों में भक्तों की भीड़ उमड़ पड़ती है। माना जाता है कि सावन के महीने में जो भी भक्त भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं, उनकी मनोकामनाएं अवश्य पूर्ण होती हैं। लेकिन जो भक्त सावन के महीने में भी मंदिर नहीं जा सकते हैं, वैसे भक्त भगवान शिव की कैसे पूजा आराधना कर सकते हैं, जानते हैं हम सीधे देवघर के ज्योतिष आचार्य जी से।
और ज्योतिष आचार्य जी, जो मंदिर नहीं जा पाए सावन के महीने में, वो भगवान शिव को किस विधि से पूजा कर प्रसन्न कर सकते हैं?
हर हर महादेव, जय बाबा विद्यानाथ, जय बाबा बटेश्वरनाथ। जो मंदिर नहीं जा पा रहे हैं किसी कारणवश या अस्वस्थ हैं या उनको समय नहीं मिलता है मंदिर जाने का, शंकर भगवान की पूजा तो मंदिर में करने से विशेष महत्व बताया गया है, लेकिन हमारा शास्त्र मंदिर से भी ज़्यादा महत्व दिया हुआ है पार्थिव पूजन का। यदि आप घर में पार्थिव पूजन करते हैं तो मंदिर, कोई भी मंदिर जाने की आवश्यकता नहीं है। घर बैठे आप शंकर भगवान की पूजा कर सकते हैं। बालू का या गंगा मिट्टी का आप शिव पार्थिव बना लें। पार्थिव बना करके घर में ही षोडशोपचार से यदि आप पूजा करते हैं तो शिव जी के पूजा का जितना फल होना चाहिए उससे तनिक भी कम नहीं आपको मिलेगा। तो करना क्या है, आपको घर में साफ सुथरा घर होना चाहिए, जगह साफ सुथरा होना चाहिए और साफ सुथरे घर में आप शंकर भगवान का मिट्टी का पार्थिव बनाएं और पार्थिव बना करके भगवान भोलेनाथ का आवाहन कर प्राण प्रतिष्ठा करें। प्राण प्रतिष्ठा करने के बाद षोडशोपचार से पूजन करें और पूजन करने के बाद उस पार्थिव में यदि आप अभिषेक करते हैं तो आपको मंदिर से कम फल की प्राप्ति नहीं होगी और विशेष रूप से आपकी जो मनोकामना है वह निश्चित रूप से आपको मिलेगा, आपका मनोकामना निश्चित रूप से पूरा हो जाएगा। तो 22 जुलाई से सावन का प्रारंभ है। आप एक महीना तक लगातार यदि अपने घर में पार्थिव Shivling की पूजा करते हैं तो आपकी मनोकामना, आप जो सोचे हैं या आपके अंदर जो इच्छा हो, जो काम नहीं हो रहा है, जो बिगड़ रहा है, वह काम निश्चित रूप से आपका पूरा होगा। लेकिन सावधानी रखना है पूजा में, आपको एक महीना तक सात्विक भोजन करना होगा, ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा और ब्रह्मचर्य के साथ, नियम के साथ आप यदि एक महीना पार्थिव पूजन करते हैं तो आपका जो भी सोचा हुआ कार्य है वह निश्चित रूप से पूरा हो जाएगा।